बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
बीजेपी के वरिष्ठ नेता Javed Qureshi ने डीसी कुपवाड़ा द्वारा पीएमएवाई सूची में पुनः सत्यापन के आदेश का स्वागत किया।
मैं ज़िले कुपवाड़ा के डिप्टी कमिश्नर साहब को सलाम पेश करता हूँ, जो ज़िले कुपवाड़ा के डीसी साहब ने आज जो एक आर्डर निकाला है उन अफसरों के लिए जो इस आई वाई केस का रिपोर्ट तैयार कर रहे हैं और उनको हिदायत दिया गया है डीसी साहब की तरफ से कि वो रिपोर्ट बना के डीसी साहब के पास डीसी ऑफिस में लेकर और उसके बाद डीसी ऑफिस से इसकी वेरिफिकेशन होगी।
आपको बता दें, आदेश का स्वागत करते हुए कुरैशी ने कहा कि सत्यापन आदेश गरीबों को न्याय और पारदर्शिता की दिशा में एक कदम है। Javed Qureshi ने कहा कि कई प्रतिनिधिमंडल मेरे आवास पर आए हैं और पीएमएवाई सूची में योग्य परिवारों की अनदेखी के लिए प्रशासन के खिलाफ रोष व्यक्त किया है।
ये सबसे बड़ा महत्वपूर्ण फैसला आज डीसी साहब ने लिया है।
मैं इन लोगों के लिए प्रतिबद्ध हूं कि मैं न्याय के लिए उनकी ओर से बोलूंगा।
मैं समझता हूं कि ज़िले कुपवाड़ा के जो गरीब अवाम जो कई दिनों से परेशान थे, जिनको लग रहा था कि हमारा हक लूटा जा रहा है, आज हमारी आवाज़ कोई सुनने वाला नहीं।
मैं डीसी कुपवाड़ा का आभारी हूं कि उन्होंने उन लोगों को न्याय दिलाने के लिए पीएमएवाई सूची में सत्यापन शुरू किया, जिन्हें राजनीतिक हस्तक्षेप के कारण हटा दिया गया और दरकिनार कर दिया गया।
मैं डीसी डीसी साहब को इस गरीब अवाम की तरफ से सलाम पेश करता हूँ, जिन लोगों की उम्मीदें थी, जिन जो लोग जो लोग कई सालों से इंतज़ार कर रहे थे कि हमें आई वाई के पैसे मिलेंगे और हम मकान बनाएंगे, मगर कुछ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
उन्होंने कहा कि कुपवाड़ा में पीएमएवाई सूची के सत्यापन के लिए डीसी कुपवाड़ा द्वारा बनाई गई समिति गरीब लोगों में पारदर्शिता, जवाबदेही की उम्मीद लाएगी।
अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं ज़िले कुपवाड़ा के डिप्टी कमिश्नर साहब को सलाम पेश करता हूँ, जो ज़िले कुपवाड़ा के डीसी साहब ने आज जो एक आर्डर निकाला है उन अफसरों के लिए जो इस आई वाई केस का रिपोर्ट तैयार कर रहे हैं और उनको हिदायत दिया गया है डीसी साहब की तरफ से कि वो रिपोर्ट बना के डीसी साहब के पास डीसी ऑफिस में लेकर और उसके बाद डीसी ऑफिस से इसकी वेरिफिकेशन होगी। ये सबसे बड़ा महत्वपूर्ण फैसला आज डीसी साहब ने लिया है। मैं समझता हूं कि ज़िले कुपवाड़ा के जो गरीब अवाम जो कई दिनों से परेशान थे, जिनको लग रहा था कि हमारा हक लूटा जा रहा है, आज हमारी आवाज़ कोई सुनने वाला नहीं है। मैं डीसी डीसी साहब को इस गरीब अवाम की तरफ से सलाम पेश करता हूं, जिन लोगों की उम्मीदें थी, जिन जो लोग जो लोग कई सालों से इंतज़ार कर रहे थे कि हमें आई वाई के पैसे मिलेंगे और हम मकान बनाएंगे, मगर कुछ ऐसे लोग थे जिन्होंने इसको आ, वो जागीर आ, समझ लिया था। और उसके बाद जब गरीबों ने एक आवाज़ उठाई और गरीब जब आवाज़ उठाता है वो हकीकतन डीसी साहब ने सुन ली और डीसी साहब ने आज जो आर्डर निकाला है गरीबों की उम्मीदें बढ़ चुकी है। और मैं डीसी साहब को ज़िले कुपवाड़ा की आवाम की तरफ से सलाम पेश करता हूँ। आज गरीब को लग रहा है, कई लोगों ने फ़ोन किया।
मुझसे कि जो कह रहे हैं कि डीसी साहब ने जो आज फैसला ले लिया है, ये सबसे बड़ा फैसला है और गरीब आवाम के लिए ये बेहतरीन फैसला है। मैं समझता हूँ कि जिस तरीके से हमारी एडमिनिस्ट्रेशन काम कर रही है, खासकर ज़िले कुपवाड़ा के जो डीसी साहब है, जिस तरीके से ये आवाम की जो उम्मीदें हैं, जो इस गरीब आवाम की उम्मीदें ख़त्म हो चुकी थी, आज दोबारा वो उम्मीदें इस गरीब आवाम की ज़िले कुपवाड़ा के डीसी साहब ने जगाई है। और ज़िले कुपवाड़ा के भी आवाम से मैं अपील करना चाहता हूँ, आप विश्वास रख लीजिए और हमें ज़िले कुपवाड़ा में ऐसा डीसी साहब मिले हैं जो हकीकतन में ईमानदार और इस गरीब आवाम की आवाज़ को सुनने वाले डीसी साहब है।